नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। gyanganj के विषय में बहुत से लोगों को बहुत सी उत्सुकता रहती है। इसी चैनल पर हमारे जितने भी gyanganj के बारे में वीडियोस हैं उन पर कितने ही लोगों ने ये पूछा है कि gyanganj कैसा है, कहाँ है, हमें भी वहाँ जाने की उत्सुकता है। परंतु किसी एक ने भी ये नहीं पूछा है कि gyanganj आखिर है ही क्यों। और देखा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न भी यही है कि gyanganj है ही क्यों, क्यों उसे बनाने की आवश्यकता भी पड़ी। तो आज के वीडियो में हम ये तो जानेंगे कि gyanganj कैसा है, कहाँ है, परंतु हम गहराई में उतर करके ये भी जानेंगे कि आखिरकार gyanganj स्थापित क्यों हुआ। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि gyanganj एक siddhashram है। siddhashram केवल एक ही नहीं है, बहुत से और siddhashram हैं। और जैसे siddhashram है उसी प्रकार दिव्य भूमि भी होती है। वैसे siddhashram और दिव्य भूमि ये दोनों अलग-अलग हैं, इनके कारण भी अलग-अलग हैं, परंतु इस वीडियो के लिए हम दोनों को एक ही में मान करके चलेंगे। अब दिव्य भूमि ये कौन-कौन सी हैं? एक हो गई है गोलोक, एक हो गई है वृंदावन, एक हो गई है साकेत। ये मैंने कुछ उदाहरण दिए हैं आपको। अब ये सब धरती पर हैं, परंतु वो इनका वास्तविक रूप नहीं है। इनका वास्तविक रूप ब्रह्मांड में कहीं और है। ब्रह्मांड में एक स्थिति में ये सभी हैं। और जो योगी रहे हैं, जो साधु रहे हैं, ऋषि रहे हैं, वे अपने योग बल से ब्रह्मांड में उस स्थिति तक पहुंचे हैं जहां पर ये उन स्थानों पर पहुंचे हैं, वहां पर गए हैं, उन दिव्य भूमियों में ये पहुंचे हैं और वहां पर जाकर के उन्होंने समझा है उन्हें। फिर धरती पर आकर के उन्हीं का, उसी दिव्य भूमि का प्रतिबिंब यहां पर स्थापित किया है। ऐसा नहीं है कि जो ये प्रतिबिंब हैं ये झूठ है, मिथ्या है, इनमें शक्ति नहीं है, ऐसा नहीं है। इनमें भी शक्ति है, ये भी बहुत जीवंत हैं, जागृत हैं, परंतु ये आम साधारण जन के लिए है। जो योगी हैं उनकी स्थिति इनके बहुत ऊपर है। उनकी स्थिति इन सिद्धाश्रमों में, इन दिव्य भूमि में जाने की है। और ऐसा ही है gyanganj भी। gyanganj भी ब्रह्मांड में कहीं और है, उसकी स्थिति कुछ और है, परंतु उसी का एक प्रतिबिंब धरती पर भी है। तो इसीलिए हम ये समझेंगे कि gyanganj दो हैं, एक है भौम और दूसरा है वास्तविक। जो भौम है उसकी स्थिति है कैलाश के आगे की, यानी कैलाश के आगे जब हम जाते हैं तो पृथ्वी पर वो gyanganj स्थापित है। वहां पर जाना भी अति दुर्लभ है, दूभर है, परंतु वो पृथ्वी पर है।
परंतु वो एक प्रतिबिंब है। जो वास्तविक gyanganj है वो ब्रह्मांड में कहीं और है, अदृश्य है। वहां पर जाने के लिए आपको योग बल की आवश्यकता है। तो हमारे मन से हम इस विषय को निकाल दें कि हम बिना कर्म करे, बिना योग बल के वहां तक पहुंच सकते हैं। बिना योग बल के तो हम जो ये भौम gyanganj है वहां तक भी नहीं जा सकते हैं। अब मैं आपको एक और बात बताता हूं कि जो ये siddhashram है, जैसे gyanganj एक हो गया है, वैसे ही और भी अलग-अलग siddhashram हैं। ये सभी siddhashram एक जैसे नहीं हैं, इनके कारण अलग हैं, इनके स्तर अलग हैं, इनके तत्व भी अलग-अलग हैं। उदाहरण के तौर पर केदारेश्वर, जल्पेश्वर, महाकाल, ये सभी जो हैं ये तेज तत्व के साथ हैं, अर्थात अग्नि तत्व में है, या फिर इनका तत्व जो है वो अग्नि है। इसी प्रकार जो गोकर्ण है, जो अविमुक्त है, इनका तत्व आकाश तत्व है। कुरुक्षेत्र, गया, ऐसी जो सिद्ध भूमियां हैं, इनका तत्व है वायु। अब जब आप पुराणों में इनके बारे में कथाएं पढ़ेंगे, तब आप इस ज्ञान के साथ, इस नॉलेज के साथ इनके जो, अ, इनके बारे में जो कथाएं हैं, इन स्थानों पर जो कुछ भी हुआ है उसके बारे में और अधिक गहराई से समझ सकेंगे। कुरुक्षेत्र में महाभारत का जो युद्ध हुआ था वो वहां पर हुआ था। वायुपुत्र हनुमान अर्जुन के रथ पर सवार थे, ध्वज पर वे बैठे थे। महाकाल, महाकाल तेज तत्व है। उसी प्रकार से जो अविमुक्त है, जो काशी में है, वो आकाश तत्व है। आकाश शिव का ही तत्व है। इसी प्रकार से जो वृंदावन है, साकेत है, गोलोक है, कैलाश है, ऐसे ही नित्य वृंदावन भी है, नित्य साकेत भी है, परंतु वो धरती पर नहीं है, वो ब्रह्मांड में कहीं और है। और जो हम जानते हैं, जो वृंदावन हमने देखा है, हम गए होंगे, जिस कैलाश को हम जानते हैं, जो साकेत हम जानते हैं, वो उसी का प्रतिबिंब है। अब मुझे लगता है कि हमें gyanganj के बारे में थोड़ा और गहराई से समझ में आया है कि gyanganj कहाँ है और कैसा है। कैसा है के बारे में मैं एक और बात आपको बताता हूं कि gyanganj तीन अलग-अलग स्तरों पे है। एक है जो gyanganj के नाम से ही जाना जाता है। ये जो गंज है इसे आप उर्दू या फिर फारसी का शब्द नहीं समझें, ये संस्कृत का ही शब्द है। जो कुंज होता है, जो कुंड होता है, ये वैसा है। ये शब्द जो है ये ट्रैवल करता हुआ समय के साथ में पर्शिया पहुंचा, फिर वहां से फिर से हमारे पास आ गया। इसका जो पुराना नाम था वो था इंद्र भवन। तो जो gyanganj है वहां पर जो सिद्ध हैं, जो योगी हैं, वे ज्ञान विज्ञान आदि के विषय में पढ़ते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं।
एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। ये लैब की तरह है। इसके ऊपर है राज राजेश्वरी मठ, अर्थात जो देवी राज राजेश्वरी हैं, जो इन सब की जो अधिष्ठात्री देवी हैं, उनका मठ है। वहां पर जो उच्च कोटि के योगी हैं वे वहां रहते हैं, जो गुरु हैं वो वहां हैं। उसके ऊपर है परम गुरु जो हैं यानी महातपा, उनका श्री मंदिर। वो जो श्री मंदिर है वो देवी का ही मंदिर है। ये जो महातपा हैं ये वहां नहीं रहते हैं, ये इसके बाहर एक गुफा है, वहां रहते हैं। तो gyanganj कैसा है ये भी मैंने आपको बता दिया। पर अब हम आते हैं उस मुख्य बात पर, उस महत्वपूर्ण बात पर जो हमारे जीवन में कुछ बदलाव लेकर के आएगा, जो हमारे ज्ञान का विस्तार करेगा, जो हमें बताएगा कि यदि हम साधना करते हैं, यदि हम योग के मार्ग पर चलते हैं तो हमें कहाँ तक जाना है, gyanganj क्यों है, इस बारे में जानने के लिए हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि जब सृष्टि की रचना हुई थी तब कोई भी siddhashram नहीं था, अर्थात तब gyanganj भी नहीं था। परंतु जब विकास हुआ, जब आवश्यकता पड़ी, तभी gyanganj जैसे और भी सिद्धाश्रमों की स्थापना हुई। gyanganj का जो लक्ष्य है, जो महालक्ष्य है, वो यदि मैं आपको अभी बता दूंगा तब हम इसके मर्म को समझ नहीं पाएंगे, इसकी महत्ता को हम समझ नहीं पाएंगे। इसीलिए थोड़ा सा और गहराई में हम उतरते हैं। हम पहले ये जानते हैं कि योगी और साधक में अंतर होता है। वो अंतर क्या है? साधक की बात करते हैं पहले। साधक जो होता है वो कृपा से आगे बढ़ता है। कर्म और कृपा दोनों ही वो लेकर के चलता है, परंतु कृपा जो होती है वो गुरु के द्वारा होती है और जो कर्म है वो भगवान के द्वारा, फिर देवता के द्वारा, इष्ट देवता के द्वारा होता है। सभी योगी सबसे पहले साधक ही होते हैं, परंतु इन दोनों में अंतर होता है इनके लक्ष्य का। जो साधक होता है वो कृपा के द्वारा आगे बढ़ता है और उसका लक्ष्य होता है साक्षात्कार। जब उसने साक्षात्कार कर लिया तब वो उस चिन्मय रूप में ही बस जाता है। वो वही जो इष्ट देवता का रूप होता है वो उसी रूप को धारण कर लेता है। ये एक साधक का लक्ष्य हो गया है। ये भी कोई कम लक्ष्य नहीं है, ये भी कोई निम्न कोटि का लक्ष्य नहीं है, ये भी बहुत दुर्लभ स्थिति होती है। परंतु साधक की स्थिति फिर उतनी ही रहती है, वही रहती है। साधक का जो ये साक्षात्कार होता है, भगवती का जो साक्षात्कार होता है, ये भगवती का जो पूर्ण रूप है, जो साकार रूप है, जो वास्तविक रूप है, वो नहीं होता है। साधक का जो साक्षात्कार होता है वो छाया रूप के साथ होता है।
छाया रूप में भी अपनी एक विशेषता होती है, परंतु साधक की स्थिति वहीं तक होती है। उसका जो कर्म है वो वहीं पर ही समाप्त हो जाता है। यहीं पर ही योगी साधक से बहुत भिन्न हो जाता है। अब हम बात करते हैं योगी की। योगी को जो gyanganj से जुड़े हुए गोपीनाथ कविराज जी हैं, उन्होंने बताया है कि योगी दो प्रकार के हो सकते हैं। वैसे होते ये तीन प्रकार के हैं, एक खंड योगी, एक महाखंड योगी और एक अखंड योगी। परंतु जो ये अखंड योगी है ये अभी तक हुए नहीं हैं, या फिर हम इनके बारे में जानते नहीं हैं। इसीलिए हम बात करेंगे केवल दो योगियों के बारे में या फिर योगियों की कैटेगरी के बारे में, एक खंड योगी और एक महाखंड योगी। इनका जो पूरा डिफरेंस है वो मैं आज नहीं बताऊंगा, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। कुछ बेसिक बात हम इनके बारे में समझ लेते हैं। जो योगी होते हैं उनका लक्ष्य होता है देवी की गोद में बैठना। सुनने में थोड़ा और लग रहा है। हम बात करते हैं यहां पर ही kundalini की। सब कुछ हम जोड़ेंगे आगे। kundalini का जब जागरण होता है तब हमें पता है कि हर एक जो स्तर है, जो ये चक्र हैं, इनमें कमल दल होते हैं। मूलाधार के चार कमल दल होते हैं, फिर ऐसा करके और कमल दल बढ़ते रहते हैं। सहस्त्रार में सहस्त्र कमल दल होते हैं। कमल दल जो होते हैं उनके बीच में बिंदु होता है। ये जो बिंदु है यही भगवती का आसन होता है, यही भगवती का राज्य होता है। इस राज्य के बीच में भगवती आसीन होती है। जो योगी होता है उसका लक्ष्य होता है भगवती की गोद में बैठना। गोद में बैठना हर कोई नहीं कर सकता है, वो महाखंड योगी ही वो स्थिति प्राप्त कर सकते हैं। जो खंड योगी होते हैं वो कमल दल पर बैठते हैं। ये उसी प्रकार है कि आप उस चक्र के राजा बन जाते हैं और जो दल में जो योगी होते हैं वे प्रजा की भांति होते हैं। अब जो योगी होता है वो गुरु के बिना उच्च स्तर प्राप्त नहीं कर सकता। गुरु योगी को दीक्षा देते हैं। अब जो ये योग दीक्षा होती है ये बहुत ही रोचक और गूढ़ रहस्य है इसका। जो दीक्षा मिलती है वो ये बताती है कि जो योगी है उसका जो लक्ष्य है वो निरंतर कर्म है। साधक से भिन्न होकर के योगी का लक्ष्य अब यहां पर अलग हो गया है।
साधक इष्ट को प्राप्त करता है, योगी निरंतर कर्म करता है। योगी की देह एक ही नहीं होती है, यानी जो ये शरीर है ये उसका केवल एक ही शरीर नहीं होता है। एक होता है मरदेह, यानी वो देह जिसमें उसकी आत्मा रहती है, वो जो पृथ्वी पर रहता है तब जो उसकी देह होती है। इसमें जो वो कर्म करता है, अर्थात जो तपस्या करता है, साधना करता है, उससे उसकी स्थिति बहुत तीव्र गति के साथ में ऊपर की ओर बढ़ती है। परंतु जब योगी इस देह को त्याग देता है, जब उसकी मृत्यु हो जाती है, तब गुरु की दीक्षा के द्वारा इस योगी को कर्म देह प्राप्त होता है, अर्थात कर्म अभी भी चलता रहता है, परंतु अब ये पृथ्वी पर नहीं है। जो गुरु हैं वे इस योगी को, जिसकी अब कर्म देह है, उसे निरंतर कर्म करने के लिए एक आसन प्रदान करते हैं। अब जो ये आसन है, इसके लिए भूमि भी देनी होगी। ये भूमि आसन का ही एक विस्तार है। इस ही कारण जो योगी होते हैं उनके लिए जो भूमि बनाई गई है, जो प्रदान करी है, वही siddhashram हुए हैं, वही gyanganj है। यही gyanganj के होने का भी कारण है कि जो योगी हैं उनकी सतत निरंतर तपस्या के लिए, उनके निरंतर कर्म के लिए, उनके आसन को धारण करने के लिए जो भूमि बनाई गई है, वही gyanganj होकर के इसके होने का कारण भी बनी है। अब बात यह आती है कि इसका क्या रिलेशनशिप है। हमने कई सारी अलग-अलग पैरेलल बातें करी हैं, परंतु घबराइए नहीं, सब कुछ हम जोड़ेंगे। अभी मैंने आपको बताया था कि कमल दल पे जो बिंदु है, बिंदु में भगवती का राज्य है, वहां पर भगवती का आसन है। जो ये योगी होते हैं, ये महाखंड योगी होते हैं, ये योग दीक्षा के बाद, अब योग दीक्षा में जो गुरु होते हैं वे शक्ति प्रदान करते हैं, पर जो शक्ति होती है ये बीज रूप से होती है। योगी कर्म के द्वारा इस बीज को पेड़ बनाते हैं, अर्थात अपने कर्म को और बढ़ाते रहते हैं। यहीं पर मैं आपको कंफ्यूज करने के लिए एक और बात बताता हूं। दीक्षा तो साधक को भी प्राप्त होती है, तो ये मत सोचिएगा कि साधक को दीक्षा प्राप्त नहीं हो सकती है, क्योंकि आप में से बहुत लोग होंगे जिन्हें दीक्षा प्रदान करी गई होगी। दीक्षा साधक को भी दी जाती है, परंतु इसमें अंतर यह होता है कि जो साधक है उसकी जो दीक्षा है वो कृपा है। इस दीक्षा के साथ, इस कृपा के साथ साधक जो होता है वो आगे बढ़ करके इष्ट में वो सम्मिलित हो जाता है।
जो योगी की दीक्षा होती है वो योगी के लिए ऋण की तरह होती है। ध्यान से सुनिएगा, योगी के लिए वो ऋण की तरह होती है। और जब कृपा होती है तो कर्म कम हो जाता है, कर्म का जो एक बल होता है वो कम हो जाता है। इसी कारण जो योगी होते हैं एक स्तर पर आकर के वो इस दीक्षा की जो शक्ति होती है वे गुरु को वापस दे देते हैं। तो आप इससे इस तरह समझ लीजिए कि ये गुरु दक्षिणा हो गई है, ये गुरु को वापस दे देते हैं। फिर ये जो ऊपर की ओर उठते हैं वे अपने कर्म के कारण उठते हैं। अब हम यहाँ पर फिर से आते हैं उसी बात पर जो हमने बात करी थी कमल दल को लेकर के। कमल दल के बीच में बिंदु होता है, बिंदु में देवी का राज्य होता है, वहाँ पर देवी आसीन होती हैं अपने आसन पर। महाखंड योगी जो होते हैं उन्हें गुरु दीक्षा मिलती है, गुरु दीक्षा से उन्हें आसन प्राप्त होता है। इस आसन से उनकी गति ऊर्ध्व हो जाती है, वे अग्रसर होते हैं और फिर वे पहुंच जाते हैं उस स्थान पर, उस स्थिति में कि वे भगवती के साथ में उनके आसन पर बैठते हैं, विराजमान होते हैं। तब ये उस चक्र के राजा बन जाते हैं। यहां पर इन्हें इष्ट के साथ सम्मिलित होने की आवश्यकता नहीं होती है। जो योगी होते हैं वे ब्रह्म में विलीन नहीं होते हैं। इसी कारण आप देखेंगे कि कितने सारे योगी हैं, उनके बारे में जब मैंने वीडियोस करे तो मैंने बोला कि वे अभी भी हैं, उनकी शक्ति अभी भी है, क्योंकि ये विलीन नहीं होते हैं। तब क्या होता है इनके साथ? तब इनकी स्थिति हो जाती है एक दृष्टा की भांति, यानी तब ये साक्षी बन जाते हैं, इनमें साक्षी भाव जागृत हो जाता है। जब ये साक्षी बन जाते हैं तब ये नियामक बन जाते हैं। नियामक क्या हुआ? बहुत भारी शब्द लग रहा है। नियामक यानी रेगुलेटर, यानी जो ये योगी होते हैं ये क्लास मॉनिटर की तरह हो जाते हैं। क्लास टीचर है, क्लास टीचर का कार्य करने के लिए ये मॉनिटर जो होते हैं ये बाकी की क्लास को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट करते हैं। उसी प्रकार से ये जो महाखंड योगी होते हैं ये भी कार्य करते हैं। और इसी को करते रहने के लिए, निरंतर करते रहने के लिए ही gyanganj siddhashram की स्थापना करी गई है। और ऐसे ही जितने भी अन्य siddhashram हैं उनकी स्थापना करी गई है। इन सभी में यदि मैं इनको एक लाइन में आपको बताऊं तो ये है, विश्व कल्याण ही इनका महालक्ष्य होता है। विश्व कल्याण जो भगवान की जो योजना है उसे अच्छी प्रकार से चलाने के लिए ही ऐसे सिद्धाश्रमों की स्थापना करी गई है। पूरे वीडियो का यदि मैं आपको एक समरी के रूप में बताऊं बात, तो वो ये आती है कि जो योगी होते हैं वे दो प्रकार के होते हैं, खंड और महाखंड।
इनमें हम ज़्यादा अंतर नहीं समझेंगे, हम बस ये समझेंगे कि जो योगी होते हैं उन्हें गुरु दीक्षा देते हैं। गुरु दीक्षा देकर के एक आसन प्रदान करते हैं ताकि इनका जो कर्म है वो चलता रहे। मरणोपरांत भी इनका देह इनको प्राप्त होता है, वो कर्म देह होता है। उस कर्म देह में ये स्थूल देह नहीं होता है, कर्म देह होता है। इसमें बहुत देर लगती है इनको वो अपनी तपस्या को करने में, परंतु निरंतर इनका कर्म चालू रहता है। उसको प्रदान करने के लिए siddhashram होता है। siddhashram जो है वो भगवान के ही कार्य को चलाने के लिए एक, आप कह लीजिए एक जनरेटर की तरह है कि मेंस से बिजली आ रही है और जो ये जनरेटर है या फिर सबस्टेशन है ये उस पूरी सोसाइटी में बिजली दे रहा है। तो ये मेंस का ही काम कर रहा है, जो जो मेन जो पावर प्लांट है उसका ही काम ये सबस्टेशन कर रहा है। यही siddhashram है। इन सबसे हमारे जीवन पर क्या असर पड़ा? वो ये पड़ा कि जो योग की स्थिति है वो कितने ऊपर तक जाती है। ये जो महाखंड योगी होते हैं, जब ये देवी के गोद में भी बैठ जाते हैं तब भी इनका कार्य चलता रहता है, क्योंकि जो देवी का कार्य है वो इन्हें करना है। देवी का कार्य अनंत चलता है, तो इनकी जो साधना है वो अनंत तक चलती रहती है। यही रहस्य है योग का। और इन सभी को जोड़ने के लिए, इन सभी को जोड़ने के लिए ही कितने योग सूत्र बनाए गए हैं। अब आपको समझ में आएगा कि जितने भी हमारे ऋषि रहे हैं उन्होंने जो योग सूत्र बनाए हैं वे इसी कारण है, ताकि जो साधारण जन है वो भी भले ही कितने जन्म ले, परंतु नहीं सूत्रों के माध्यम से ऊर्ध्व गति ही वो प्राप्त करता रहे। यदि आप साधक हैं तो कोशिश करिए कि आप अपना लक्ष्य बहुत ऊपर रखें। साक्षात्कार भी भले ही हो गया हो, आपका लक्ष्य बहुत उच्च स्तर का होना चाहिए, और यदि है तो आपको कहाँ तक जाना है यह आपके समझ में आया होगा। इसी के साथ हमें यह भी मालूम चला होगा कि kundalini जागरण कितना महत्वपूर्ण कार्य है। तो दोस्तों, यदि आपको इस वीडियो में बताई गई बातें सुंदर लगी हों, यदि आपके जीवन में कुछ बदलाव आने की स्थिति उत्पन्न हुई हो, यदि आपको योग के बारे में उत्सुकता और थोड़ी सी भी अधिक बढ़ी हो, तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक करिए, हमें सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आता रहूँगा। और कमेंट सेक्शन में जाकर के जो पहला कमेंट पिंड है वहाँ से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से 100, 200, 500 जितना भी आपके मन में आए उतना आप श्री सहयोग हमें प्रदान करें, बहुत अधिक प्रोत्साहन मिलता है। इसके साथ मैं सिद्धार्थ आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूँ। अगले वीडियो में gyanganj के ही कुछ और गूढ़ रहस्य मैं आप सभी के लिए लेकर के आऊँगा। धन्यवाद।